हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं हूं राजीव और आप देख रहे हैं Jharkhand Update. दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो सेशन और देखते हैं झारखंड से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट current affairs को, वो भी description के साथ। पहला प्रश्न है, 6 अप्रैल 2022 को युवाओं के कौशल विकास हेतु राज्य सरकार और किस संस्थान के बीच समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया गया? Bokaro steel limited, IIT Kharagpur, IIT ISM Dhanbad अथवा option D Tata steel foundation. इसका सही उत्तर है option D Tata steel foundation. 6 अप्रैल 2022 को राज्य सरकार ने राज्य के युवाओं के कौशल विकास यानी स्किल डेवलपमेंट और उन्हें उद्योग के लिए तैयार करने के उद्देश्य से सरायकेला खरसावां जिले के चांडिल में आईटीआई यानी इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग सेंटर की स्थापना हेतु टाटा स्टील फाउंडेशन के साथ रांची में एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर हस्ताक्षर किया गया। आपको बता दें कि चांडिल में स्थापित किया जाने वाला आईटीआई तकनीकी और व्यावसायिक पाठ्यक्रमों में 100 छात्रों की प्रारंभिक क्षमता के साथ प्रशिक्षण प्रदान करेगा और 2023 के शैक्षणिक सत्र से इसे शुरू किया जाएगा। इसका उद्देश्य इसे एक ऐसा मंच बनाना है जहां स्थानीय युवा रोजगार के अवसरों का लाभ उठा सके और अपने परिवार की आय में महत्वपूर्ण योगदान देने के सपने को पूरा कर सके। टाटा स्टील फाउंडेशन का ध्यान बहिष्कृत समुदायों यानी मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज़ तक पहुंचने पर होगा, विशेष रूप से जनजातीय क्षेत्रों में जहां युवाओं को विशेष कौशल, सही ज्ञान और उन्हें लागू करने की जानकारी प्राप्त होती है। दोस्तों आपको बता दें कि यह आईटीआई जो चांडिल में स्थापित किया गया है यह टाटा स्टील फाउंडेशन का तीसरा आईटीआई संस्थान है। अन्य दो संस्थान हैं आईटीआई तमाड़ और आईटीआई जगन्नाथपुर। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज का प्रश्न नंबर दो। हाल ही में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में देवघर एवं जामताड़ा जिले के चार प्रखंडों में सिंचाई सुविधा उपलब्ध कराने हेतु किस सिंचाई योजना यानी इरिगेशन स्कीम को स्वीकृति दी गई है? Chandil mega irrigation scheme, Sikatiya mega lift irrigation scheme, Koyalkaro mega irrigation scheme अथवा मैथन मेगा इरिगेशन स्कीम। इसका सही उत्तर है option B Sikatiya mega lift irrigation scheme. हाल ही में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में देवघर एवं जामताड़ा जिले के चार प्रखंडों में सिंचाई सुविधा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से सिकटिया मेगा लिफ्ट सिंचाई योजना के लिए चार सौ चौरासी दशमलव तीन पाँच करोड़ रुपए का एक एस्टिमेट अर्थात प्राकलन राशि स्वीकृत की गई है।
मंत्रिपरिषद की बैठक में देवघर एवं जामताड़ा जिले के सारथ, कारो, विद्यासागर और जामताड़ा ब्लॉक्स में भूमिगत पाइपलाइन के माध्यम से सिंचाई सुविधा उपलब्ध कराने के लिए प्रशासनिक स्वीकृति मिली है। Sikatiya mega lift irrigation scheme के अंतर्गत सिकटिया ग्राम के समीप अवस्थित अजय बैराज अपस्ट्रीम से पंप मोटर के पाइपलाइन के माध्यम से सिंचित क्षेत्र में चक्रवार सिंचाई सुविधा यानी साइकिल वाइज इरिगेशन फैसिलिटीज़ को उपलब्ध कराया जाना है। आने वाले तीन वर्षों में इस योजना को पूर्ण किया जाएगा, जिसके फलस्वरूप संदर्भित प्रखंडों के 24 पंचायतों के तेरह हज़ार एक सौ चौंसठ हेक्टेयर एरिया में खरीफ इरिगेशन की सुविधा मिलेगी। चलिए देखते हैं दोस्तों आज का प्रश्न नंबर तीन। संसद ने किस समुदाय को शेड्यूल्ड ट्राइब्स में शामिल करने संबंधी विधेयक को मंजूरी दे दी है? कुर्मी समुदाय, मांझी समुदाय, भोगता समुदाय अथवा उपरोक्त सभी। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी, भोक्ता समुदाय। राज्यसभा ने 30 मार्च 2022 को झारखंड में भोक्ता समुदाय को अनुसूचित जाति यानी शेड्यूल कास्ट की सूची से हटाकर शेड्यूल ट्राइब यानी अनुसूचित जनजाति में डालने तथा अन्य समुदायों को एसटी सूची में शामिल करने से संबंधित विधेयक को मंजूरी दे दी है। आपको बता दें कि उच्च सदन यानी राज्यसभा ने केंद्रीय जनजातीय कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा द्वारा पेश किए गए संशोधन अनुसूचित जातियां और जन, अनुसूचित जनजातियां आदेश संशोधन विधेयक 2022 यानी constitution scheduled caste and scheduled tribes order amendment bill 2022 को चर्चा के बाद ध्वनिमत से पारित कर दिया गया था। बाद में लोकसभा में भी इस विधेयक को पास कर दिया गया। आइए देखते हैं प्रश्न नंबर चार को। सरहुल झारखंड के कैदियों की रचनात्मक अभिव्यक्ति शीर्षक वाली पुस्तिका अर्थात Sarhul creative expression of prisoners of Jharkhand के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? ऑप्शन ए, झारखंड के विभिन्न जेलों में बंद कैदियों द्वारा लिखे गए कविताओं के संकलन का अंश है। झारखंड आंदोलनकारियों द्वारा एकत्रित कविताओं का संकलन है। शिबू सोरेन द्वारा संकलित कविताओं के संकलन का अंश है अथवा उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका दोस्तों सही उत्तर है ऑप्शन ए, यानी झारखंड के विभिन्न जेलों में बंद कैदियों द्वारा लिखे गए कविताओं के संकलन का अंश है Sarhul creative expression of prisoners of Jharkhand. आइए इसके बारे में भी डिटेल में जानते हैं। दोस्तों आपको बता दें कि Sarhul creative expression of prisoners of Jharkhand यानी सरहुल झारखंड के कैदियों की रचनात्मक अभिव्यक्ति राज्य भर के 30 जेलों में बंद दो दर्जन से अधिक कैदियों द्वारा लिखे गए लेखों, रेखाचित्रों और कविताओं का संकलन है। ये झारखंड के विभिन्न जेलों के इन कैदियों द्वारा लिखे गए टुकड़ों के अंश है जो पहली बार राज्य सरकार द्वारा प्रकाशित पुस्तिका का हिस्सा है।
आपको बता दें कि इस पुस्तिका के लिए पहल झारखंड के आईजी जेल मनोज कुमार ने की थी, जिन्होंने कहा, शुरू में केवल अपराधियों को दंडित किया जाना चाहिए था और अपराधियों से नफरत करने से लेकर अपराध से नफरत करने तक अपराधियों के न्याय ने एक लंबी दूरी तय की है। अब जेल भी सुधार के लिए है और बुकलेट का प्रकाशन उसी दिशा में एक कदम माना जा रहा है। आइए देखते हैं आज का प्रश्न नंबर पाँच। हाल ही में आरएलजी इंडिया ने clean to green on wheels campaign की शुरुआत किस शहर से किया? गोड्डा, जमशेदपुर, पलामू अथवा धनबाद। इसका उत्तर है ऑप्शन बी, जमशेदपुर। हाल ही में आरएलजी इंडिया ने जमशेदपुर के मानगो में clean to green on wheels campaign शुरू किया है। यह नवीनतम जागरूकता और संग्रह कार्यक्रम अर्थात latest awareness and collection programme देश भर में 110 शहरों और 300 कस्बों को कवर करते हुए 40 लाख से अधिक नागरिकों तक पहुंचेगा। इस पहल के तहत 9 संग्रह वाहन यानी कलेक्शन व्हीकल्स देश के शहरों और कस्बों में यात्रा करेंगे तथा जागरूकता गतिविधियों का संचालन करेंगे। आपको बता दें कि यह उपयोगकर्ताओं से 5500 मीट्रिक टन ई वेस्ट एकत्र करेगा। इसके इसके अलावा दोस्तों आपको बता दें कि आरएलजी इंडिया ने कहा, clean to green on wheels अभियान दैनिक जीवन में ई कचरा यानी ई वेस्ट के उचित निपटान एवं रिसाइकलिंग तकनीकों यानी proper disposal and recycling techniques पर और जोर और बढ़ावा देकर उद्देश्य पूर्ति करना जारी रखेगा। यह पूरे देश को अपने दायरे में लाने के लिए प्रारंभ किया गया है। यह अभियान RLG India, Microsoft, LG, HP, Oppo, Lenovo, Pioneer, Motorola, Videojet और वीरा आदि निर्माताओं यानी ब्रांडों के साथ मिलकर ई कचरा यानी ई वेस्ट के सुरक्षित निपटान यानी डिस्पोजल को बढ़ावा देने के लिए सक्रिय रूप से काम करता रहेगा। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो। धन्यवाद।